हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Puzzlemania With Ankur में। एक बहुत बड़ी खबर आई है रेलवे की तरफ से कि 12 सितंबर से आपकी 80 स्पेशल ट्रेनें चलाई जाएंगी और जो ट्रेनें 12 सितंबर से आपकी चलाई जाएंगी वो उसके रिजर्वेशन आपके 10 सितंबर से स्टार्ट हो जाएंगे। अब ये खबर से बहुत सारे स्टूडेंट्स परेशान हो गए हैं कि ये ट्रांसपोर्टेशन तो धीरे धीरे खुल रहा है। देखा जाए तो अभी यूपी में 5 स्पेशल ट्रेनें चलाई गई एग्ज़ाम को लेकर, ठीक है, और 7 सितंबर से आपका मेट्रो भी स्टार्ट हो जाएगी। और उसके बाद अब ये खबर, अब स्टूडेंट्स परेशान हैं कहीं ऐसा तो नहीं अब ibps सरप्राइज़ दे दे कि आपका एग्ज़ाम ऑन टाइम है। हो सकता है, हो सकता है ibps को लगे कि भाई ट्रांसपोर्टेशन ऑन है, स्टूडेंट जा सकते हैं अब आसानी से दूसरे स्टेट में या कहीं जिनका एग्ज़ाम सेंटर दूर है तो ऑन टाइम करा सकता है। लेकिन अगर देखा जाए तो कल से आपके आज तक तो एडमिट कार्ड नहीं आया है, ठीक है ना, कोई अपडेट, और कल से देखा जाए तो 6 दिन बचते हैं। और हमें पता है कि अगर एग्ज़ाम जो एडमिट कार्ड है 10 से 12 दिन पहले, तो जैसा कि ibps बोलता है कि ये 10 से 12 दिन पहले आपका एडमिट कार्ड रिलीज़ हो जाएगा। अब 6 दिन बचते हैं तो क्या ऐसा सरप्राइज़ मिलेगा कि आपके 6 दिन बच रहे हैं और एडमिट कार्ड आ जाए? ट्रांसपोर्टेशन भी धीरे धीरे खुल रहा है, लेकिन यहाँ से लगता नहीं है कि अब ऑन टाइम ibps exam कराएगा, क्योंकि बहुत कम टाइम बचा है, 6 दिन बहुत कम टाइम होता है। और अब ये देखना है कि देखो दूसरी तरफ कोई भी खबर आती रहे वो ठीक है, लेकिन मेन जो एग्ज़ाम की खबर कि आपका एग्ज़ाम ऑन टाइम होगा, अगर नहीं होगा तो पोस्टपोन कितने दिन होगा, वो ibps की तरफ से ही आएगा। जब तक ibps कुछ अपडेट, कोई न्यूज़ या एडमिट कार्ड जारी नहीं करता है तब तक नहीं कह सकते कि आप एग्ज़ाम ऑन टाइम होगा या नहीं होगा। देखो ये खबर तो ठीक है, और भी एग्ज़ाम चल रहे हैं, आपको देखा है नीट, जेई वगैरह, एनडीए और अदर्स एग्ज़ाम वो चल रहे हैं, तो उनके लिए भी ट्रेनें आपकी चालू होनी थी। तो अब बस ibps को अपने साइलेंट मोड से आना, बाहर निकलना है और आपको अपडेट देना है कि वो एग्ज़ाम पोस्टपोन कर रहा है और जिसके चांसेस ज़्यादा हैं एग्ज़ाम पोस्टपोन के, अगर करेगा तो कितने दिन करेगा, अगर पोस्टपोन हुआ तो आपको एग्ज़ाम सेंटर चेंज करने का मौका ज़रूर दिया जाएगा। बस यही देखना है, वेबसाइट आप चेक करते रहिए कि आई, लेकिन बहुत जल्द आपको देखने को कोई ना कोई अपडेट मिल जाएगा ibps की तरफ से। और फिर मिलते हैं फिर किसी अपडेट के साथ या कोई नई न्यूज़ के साथ। और जब तक आप फोकस कीजिए, रफ्तार धीरे नहीं करनी है। अगर रफ्तार धीरे की है ना तो आप अगर सरप्राइज़ मिल गया आपको ibps की तरफ से, आप ही कहोगे इतनी पढ़ाई की है और लास्ट टाइम पे हम धीरे हो गए थे पढ़ाई में, तो वो चीज़ आपको नहीं करनी है। आप तैयारी बारह की ही रखिए, बाकी देखते हैं क्या ibps क्या सरप्राइज़ देता है। और बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।